आम का अचार जब भी बनाते हैं ना तो एक समस्या बहुत ज़्यादा होती है, फफूंद आ जाती है, जल्दी से ख़राब हो जाता है। लेकिन मेरी गारंटी है ना विनेगर डालने की ज़रूरत ना और कुछ, फिर भी आपके अचार में फफूंद नहीं आएगी। तो देर किस बात की, चलिए ये सबका फेवरेट कच्चे आम का अचार बनाना शुरू कर लेते हैं।
आम का अचार बनाने का सिंपल सा फंडा है। सबसे पहले गैस ऑन करके एक कढ़ाई में या बर्तन में हाफ लीटर मैंने यहाँ पर तेल लिया है। तेल कौन सा लेना है आपको, सरसों का तेल सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है और टेस्टी भी इसी में बनता है। सोयाबीन का तेल मत लीजिएगा, इतना टेस्टी नहीं बनेगा। पहले इसे फुल आंच पर गरम करेंगे। जब तक ये गरम होगा तब तक और काम कर लेते हैं। अब दूसरी बात यहाँ पर आती है कि कच्चा आम कौन सा ले। गोला, नीलम, राम केला, चूसा वाली केरी आती है, आप वो भी ले सकते हो। चारों ही बेस्ट है। मार्केट में जब आप अचार बनाने के लिए कच्चा आम लेने जाओ तो आप सब्जी वाले को ज़रूर बोलिए कि हमें अचार डालना है, तो वो उस टाइप का कच्चा आम देगा आपको। मैं हमेशा दुकान वाले शॉप वाले से ही कटिंग करवा के ले आती हूँ कच्चे आम की, और गुठलियों को निकाल देना है कच्चे आम की। छः सात पटना तीखी वाली मैंने यहाँ पर मिर्ची ऐड की है। आप नॉर्मल मिर्ची हो उसे कट करके भी ऐड कर सकते हो या लिव भी कर सकते हो अगर आप इसे छोड़ना चाहो तो। तेल में धुआं उठने लग जाए तब नीचे से गैस बंद कर दीजिएगा और इस तेल को ठंडा करेंगे। तेल ठंडा होने के बाद जो अपन ने हाफ के जी कच्चा आम लिया है और हरी मिर्च ली है वो ऐड कर देंगे। तेल का आप सिंपल सा फंडा याद रखिए कि जो आपने कच्चा आम लिया है और जो मसाले डालेंगे वो पूरे के पूरे अच्छे से डूब जाने चाहिए, उतना आपको तेल लेना है। लेकिन इसका अंदाज़ा आपको कढ़ाई में या बर्तन में नहीं लगेगा। मेरी कढ़ाई फैली हुई है, थोड़ी चौड़ा मुंह है इसका, तो इसमें आपको तेल कम लग रहा होगा, लेकिन ये फिक्स है। डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपकी लाल मिर्च पाउडर बहुत ज़्यादा स्पाइसी है तो आप कम क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा, वरना अचार आपका स्पाइसी हो जाएगा, क्योंकि हरी मिर्च भी अपन ने स्पाइसी ली है। टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक। अब जो इसमें ऊपर से सूखे मसाले डलते हैं, वो आपको सारे के सारे लेना है, तभी आपका अचार परफेक्ट मार्केट जैसा बनेगा। 5 चम्मच मेथी दाना, थोड़ा सा 2 चम्मच मैंने मेथी दाना को क्रश भी कर लिया है। 3 चम्मच राई, पीली वाली राई हो तो आप पीली वाली राई भी ले सकते हो और जो काली वाली आती है आप वो भी ले सकते हो। दोनों राई का मैंने पाउडर भी बनाया है और साबुत 1 चम्मच भी लिया है। सौंफ, 6-7 काली मिर्च, 1 चम्मच लौंग काली मिर्च का मिक्स पाउडर बनाकर भी डालेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पर काली मिर्च ज़्यादा ली है, लौंग केवल 2। कलौंजी भी ऐड करेंगे, बिना कलौंजी के तो अचार अचार लगेगा ही नहीं। 1 चम्मच कतरमा सूंठ या सौंठ का पाउडर ले सकते हो या अदरक का छोटा सा टुकड़ा भी इसमें कट करके ऐड कर सकते हो। और आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है। इन सभी को अच्छे से मिलाकर एक एयर बंद कंटेनर डिब्बे में रखेंगे। कच्चे आम का आप मिक्स अचार भी बना सकते हो। 6-7 दिन बाद आप इसे खाना स्टार्ट कीजिए, लेकिन मेरी फैमिली जैसे वेट ना होना आपके, तो आप 10 मिनट में इसे बनाकर तो भी खा सकते हो। उस आम का अचार का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप क्लिक करके ज़रूर देखिएगा। विनेगर वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, बस ध्यान रखना है जो तेल है वो पूरा डिब्बे के ऊपर तक आना चाहिए। पूरा ऊपर तक तेल आएगा तो फफूंद आने का बिल्कुल भी इसमें चांस नहीं रहेगा। अभी आपको इसमें हाफ ऑयल इसी वजह से दिख रहा है क्योंकि पूरा का पूरा कच्चा आम और जो मसाला है ना वो इस डिब्बे में आ नहीं पाया, तो बाद में जो कढ़ाई में तेल बच गया ना वो मैं और इसमें डाल दूँगी। बस आपको ध्यान यही रखना है, कोई विनेगर नहीं डालोगे तो भी फफूंद नहीं आएगी और ना ही ये ख़राब होगा। मुझे उम्मीद है जो मैंने आपको तरीका बताया है, माप तोल बताया है, ट्रिक बताई है, वो आपको अच्छे से समझ में आई होगी। फिर भी कोई मन में डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। लेकिन एक चीज़ आप मत भूलना, बिल्कुल फ्री है, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी नई नई रेसिपी के नोटिफिकेशन पाने के लिए। मैं 6-7 दिन बाद में आपको दिखा नहीं पाऊँगी क्योंकि मेरे घर वाले 2 दिन बाद ही खाना स्टार्ट कर देते हैं, उनसे इंतज़ार नहीं होता है।